हे गई जे वेलकम टू एस्टुडी का रन्वे यूटूब चैनल डी स्टुडेंट से आज की इस वीडियो में हम माध्य, माध्यका, बहुलक और परिसर निकालना शीखेंगे तो यहाँ पर एक क्योश्चन दिया गया है जिसका की हमें माध्य निकालना है तो दोस्तो माध्य निकालने का एक फार्मूला होता है माध्य बराबर संख्याओं संख्याओं का योग बटा में कुल संख्या कुल संख्या अब देखिए दोस्तों पहले तो हमें क्या करना है यहाँ पर जो भी संख्यादी गयी है इन सभी का योग कर लेना है तो आएक करते हैं 3, धन 2, धन 4, धन 6, धन 5, धन 8, धन 5, धन 7 इसके बाद क्या करना है बटा का साइन लगा लेना है इसके बाद क्या करना है कुल संख्या है न तो यहाँ पर सभी संख्याओं को कौन कर लेना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो यहाँ पर नीचे में आठ लिख लेना है अब क्या करना है इन सभी को जोड लेना है क्योंकि संख्याओं का योग कहा गया है तो 3, 2, 5, 4, 9, 6, 15, 15, 20, 28, 28, 25, 33, 37, 40 तो यहाँ पर जो है आ गया 40 और बटा में 8 है तो इसे हमें काट लेना है तो यह कारते हैं 8 पचे में होता है 40 तो कितना आ गया एंसर? 5 आ गया यहाँ पर एक क्यूस्चन दिया गया है जिसका हमें माध्धिका निकालना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा? कि जो संख्या दी गई है इन्हें आरोही क्रम में लिख लेना होगा आरोही क्रम मींस होता है बढ़ते हुई क्रम इसमें हम सबसे पहले सबसे छोटी संख्या को लिखते हैं इसके बाद उससे थोड़ी बड़ी संख्या को लिखते हैं अब उससे दो से बड़ी संख्या कौन है तो 5 है इसके बाद 7 है फिर 9 है फिर 12 है इसके बाद 15 है तो यहाँ पर हमने क्या किया? सबसे पहले तो संख्याओं को आरोही करम में लिख लिया है अब क्या करना है? तीन संख्या इधर से और तीन संख्या इधर से जो है ले लेना है तो इसमें बीच की संख्या कौन बची तो साथ बची तो यही हमारा जो है मादिक्या हो गया मादिक्या मतलब ही होता है बीच की संख्या अच्छा यहां पर माली यह 20 संख्या था तो बीच का निकल के आ गया अगर माली जी यह नंबर सम संख्या में होता तब आप इसे कैसे निक्यालते माली जी यहाँ पर 4 होता तो कैसे निक्यालते तो इसका भी हम आपको तरीक्या बता रहे हैं पहले जो है इसे आरोही करम में लिख लेना है तो लिखिए 0, 2, 4, 5, 7, 9, 12, 15 अरोही करम में लिख लिया अब देखिए अगर इधर से हम 4 संख्या कर दे रहे हैं और इधर से 4 संख्या कर दे रहे हैं तो बीच में कोई संख्या नहीं बच रही है तो हम क्या करेंगे 3 संख्या इधर से ले लेंगे और 3 संख्या इधर से ले लेंगे तो यहाँ पर बीच में कौन कौन सी संख्या बची पांच और साथ बचा तो हमी क्या करना है पांच और साथ को जोड़ लेना है तो जोड़िए पांच साथ कितना हो जाएगा बारा हो जाएगा अब यहाँ पर कितनी संख्या है दो संख्या है तो बटा में 2 कर लिजिए अब इसे कार लिजिए दो छका में 12 तो जो है इसका मादि का कितना हो जायेगा 6 हो जायेगा ठीक है यही मारा answer होगा अब यहाँ पर एक क्यूस्चन दिया गया है जिसका की हमें बहुलक निकाल ला है तो बहुत ही आसंत्रीक है दोस्तो दी गई संख्या में जो नंबर सबसे ज्यादा बार आया होगा वह उसका बहुलक हो जाएगा अब आप यहाँ पर चेक कर लिजिए कि सबसे ज्यादा बार कौँसा नंबर आया है तो यहाँ पर देखिए नव कितनी बार आया है एक दो तीन तो यहाँ पर जो है नव कितनी बार आया है तो तीन बार आया है अब देखिए पांच कितनी बार आया है तो एक दो तो यहाँ दिखी रहा है कि 9 सबसे ज्यादा बार आने वाली संख्या है तो 9 ही इसका क्या हो जाएगा बहुलक हो जाएगा यहीं इसका answer हो जाएगा यहां पर एक question दिया गया है जिसका की हमें परिसर निकालना है तो बहुत ही इजी तरीक है दोस्तों यहां पर दिये गए नंबर में से सबसे बड़ी संख्या में से सबसे छोटी संख्या को घटा लेना है तो फार्मूला क्या है बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटा लेना है छोटी संख्या को घटा लेना है अब बड़ी संख्या इसमें से सबसे कौन सी है तो 9 है माइनस करना है सबसे छोटी संख्या सबसे छोटी संख्या कौन जारा है रही 2 तो यहाँ पर 2 को घटा लेजिए 9 में से 2 को घटाएंगे तो कितना आएगा साथ आएगा तो यही हमारा एंसर हो जाएगा